दोडो तो कैसे हैं आप लोग दोस्तों आज हमारे पास में आई हुई है ये incl we करने की दोर आपको हम बताएंगे कि इसके अंदर कितने नंबर कनी बाहिए मोहाटर फिल्ड में होती है सब कुछ बताऊंगा मैं आपको इस वीडियो के अंदर तो चलिए शुरू करते हैं और आपको बताते हैं तो हमने देख सकते हैं इसके अंदर डाल लिया है और इसकी स्टेंपिंग अगर मैं आपको नाप करके दिखाता हूं तो आपको मिलेगा यह है स्टेंपिंग की डाया दोस्तों 108 वरसका इनरड डाया दोस्तों 58 तो इसके इनर dya न है इसका दोस्तों 108 है और इसकी टेंपिंग की लेंद्थ है वह है आपकी पिछिए ठीक चौटे जोस्तों इसके अंदर जैसे वी गार्ड कमपनी की कि तो चींट करके हैं पडाइब करके कि यहां वैंड कर ले कर यहां दो कर कि यहांनि कि 23 और 24 रंइंग की लिए ऑच्रूंब मिलगा लगाaches करते हैं वाद में लAutन वालती यहां Aww के छिर्म पहले से नहीं रखते कि इसकी इतना होना चुंअ पार लेते हैं सिंप्ली जिसके अंदर इसके अंदर नहीं हो है व्यूंते हुए कि दो쳤े है फॊंट है को दो 강ठ है इसका जो वह स्चे आठ्ट 10 15 को ङाय। 10 तरह से हमें थोड़ा सा गैब दे देना है ताकि हमारी कोईल है वो सेटिंग अच्छे से आ जाए और फिर से ऐसे बना लेंगे कोईल की जैसे ही फिर से डालके देखेंगे एक दो तीन चार चोटा बड़ा हम यहीं पर करके देख लेंगे इस तरह से कम से कम इतना गैब होना चाहिए देख सकते हैं इधर विसे और इधर से भी एतना होना चाहिए ताकि स्टार्टिंग की कोईल आपको डालने में दिक्कत ना हो बीच में चार शुटे हुए होने चाहिए इस तरह से आपको यह फरमा कर लेंगे अपने मशीन की हूपर वहां पर पर बाद इसके आगे उसके बाद फिर से हम सकते हैं यह यहां पर हो गया इसको कट कर लेंगे और इसके बाद दोस्तों बनाएंगे हम अपनी कॉयल है तो इसकी टरने कितनी इस तरह से यह हमारी मंद्रियत से लिए मना लेते हैं यहां पर इतना है यह 22 इस तैंस्ट इस चौन इस्ट सब्सक्राइब बसक्रावाएं जाविटीन सब्सक्राइब अपर सब्सक्राइब में थे सब्सक्राइब एक दो दीन, एक दो दीन, एक दो दीन, एक दो दीन, सिलाट है, एक दो दीन, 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 एक द हमारे बन गई है अब अगर आपको सक हो कि हमारे कोई की छोटी है बड़ी है डालने में दूसरी वाली दिक्कत ना दे पहले वाली खराब बन जाए तो ऐसे में आप एक काम कर सकते हैं कि इसको पहले डाल के देख लेजिए वह चोटी बड़ी तो नहीं यह गई आपसे दूसरा खराब होता ही हो ना तो एक दो टीन इसरे में समने कोला है नीचे से तो देखो एक कोई हमारी यह बन गई है स्वरग देते हैं दूसरी भी बना लेते हैं क्योंकि हमारी कोईल बन गई है निकी दोनों की दोनों अब बना लेते हैं थोड़ा से चोटा कर देंगे चैसे पहले हम यहां बनाते थे तब हम यहां भी बनाएंगे अधा सुलाद चोटा करेंगे इसे ने 65 65 तरने हैं एक लोग पीजांट यह सट टाइट चाइट रणिन थो देख सकते हैं दोनों कोईट कि कि दोनों हमारी हम बन गई है अब इसको हम डालने माले है अपनी इस मोटर के अंदर जो कि हमारी यहां पर रख्शी होई है तो इसको आपको देखना हो तो इसमें आप यह देख सकते हैं कुछ उल्टा सीधा का जो हमारी कंपनियां होती है वो जो ब्रेंडिंग करके देती हैं यहां पर देखिए वी गार्ड लिखा तो सीधा सीधा जिदर से समझ लो ऐसी रख आप एसे असे डाल सकते हैं तो एसे डाल लेते हैं सुम post में डालेंगे की तरछा और औरBY से लेंगे जैसे मोटर को करते हैं वैसे ही इसकी पहली क्वाय को हम डाल लेते हैं बाकि इसका और भी तरीखियह होते हैं चेज़ब सराइस तरीके से हो जाते है वांडिंग फिर क्या जरूए थे दुनिया हो तरीका पुनाने के छहीं है कि अधे यह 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 कि अधे कि अधे कि थे कि छोटों कोल पहलі डल गई है कि दूसरी डालेंगे फिर तिसरी वाली पिर चौथी वाली इस तरह से हमारे सारी कोलि डल जायेंगे है बहुत लोग सोचेंगे कि सर्जी समक सिवल की मौटर इसामर की तरह वाइंड नहीं करते है है हमोटर की मोंटर कि इसके अंदर हात जाता नहीं सतरा से हाथ नहीं दाल सकते आप पर ये जो स्काहिए इसकी ज्यादा है सेविश है इस ने हमारा रहा है ये तो शौट है में 34 इंचि जादा तो इसलिए यहां पे जगह है यही कारण है कि हमें इसके अंदर हाथ डाल करके काम करने में मतलब बन रहा है तो इससे दिक्कत नहीं हो रही है जब दिक्कत होती है तभी दूसरे तरीके अपनाये जाते हैं काम को आशान बनाने के लिए पहले ही आसान है फिर क्या आसान बनाने है तो आप जैसे हमारी पहली कोईल डली थी उसी प्रकार से सिंपल हम इसमें दूसरी कोईल भी डाल लेंगे रेनिंग की चाल कोईलों का इसका सेट है 23-24 नूमर से वाइंड हो रही है ज्यादा टाइट मोटर नहीं है डेटा हम सेम डाल रहे हैं जो कंपनी से निकला था इसमें तो वीगार कंपनी की है आपके पास में इस तरह से मोटर आए तब उसको वाइंड कर सकते हैं आप इसको पैकिंग लागा कि समर्शिवल की तरह भी वाइंड कर सकते हैं और इस प्रकार से आप इसको आप मोटर की तरह भी वाइंड कर सकते हैं क्योंकि हाथ हमारा जा रहा ह तो हमारी जो क्वाइल है पुरी देख सकते हैं और अब इस्टार्टिंग के क्वाइल हमें डालना है तो जारा कुछ दिक्कत है नहीं और हमारी जो क्वाइल है बहुत बढ़ियां से यहां पर डली होई है अब रूकाउट नहीं कहीं पर तो दबाने की जरूत नहीं है सेटिंग की जरूत है तो इस तरह से दोस्तों हमारी जो प्रवाइल है वह भी डलना इस्टार्ट हो गई और बहुत अरावं से डल रहे है कोई दिक्कत वाली बात नहीं है आप इसी तरह से अगर आपके हाथ को अगर जाता है तो आप इस तरह से कीजिए और नहीं हाँ जाता है तो पैकिंग लागी जैसे आम समर्सिवल को मोटर हम वाइंड करते उस तरह से भी आप को दिखाया था उस तरीके से आप अगर को डालेंगे तो तारों को छिलने का चांस बहुत कम होता है वैसे अगर आप आप शारी डल गई है और बहुत बढ़ियां तरीके से डली है कोई प्रसानिया अर नहीं है अब भी करने है से चेटिंग करना है तयार इसके लिए क्या करेंगे कि इसी को पर रखेंगे उसके बाद लेंगे प्लास्टिक यह थोड़ी जैसे अपनी मोंटरों को फोटे वाल क्या से क्या हो गया मनिगा न सुन्दर इसके इंद लाएंगे हम इसी पेपर गा शेपरेटर सेपरेटर इतना लगाना है कि आपका रणी स्टाटिंग आपस में सटना नहीं चाहिए जिकन देखो हमारे वाला सट रहा है इतना दिखाएं इतना तार अंदर गया है उन्हों तरफ से इसको उठा के ध्यान पूर्वक्त एक काम करना है तो आपका ध्यान भूंग कर सकता है यह जलत काम तो पहले धागा लगा लेका है उसके बाद दूसरे साइड का हम सेटिंग करेंगे कि अधर वाले को बनाना है जोस्तों यह कोईलों की सेटिंग की जाती है वह इसलिए की जाती है कि बाहर में जो हमारी कोईलें कहीं पर लगने के चांसे वहां से हट जाएं और अंदर में पर लिए इसलिए जाता है कि रूटर हमारा जब जाए गाइसके अंदर तो कहीं से वह दिक्कत प्रैसानी ना प्रफ़ पैदा हो कोई जिसके बिसमारी तारे चल जाएं तूट जाएं तो इसलिए यहां पर दोस्तों हम इसको लगा जाता है हम लोग लगाते हैं और सेपरे हैं यानि कि एक से तीन वाला जो कनेक्शन होता है उसी को कर रहे हैं और स्लिव इसमें हम चार हो जो मेन हमारी तारे निकलेंगे दो रेनिंग की उसको हम सिंपली यहां पर कॉमन नहीं बनाएंगे क्योंकि जिसकी मोटर है उसका कहना कि भाइसा हमें इसको यह नहीं पता है कि एसन थो तीन निकालनपत में उसका सोलर करों करते हैं और अल्बन एक्शह धियसाओ निकाल देते हैं उसके बाद अपने जृत्ती भी सब्लद सम स्क्सक्राइब युद्स रखा है तो चलिए इसको किंप्लीट कल देते हैं है कि सब्सक्राइब कर दो आप कर सकते हैं वी कम लखेग हैं शुकम जयांस कंग होते हैं तो कनेक्शन शॉल्डिंग स्लीव के बाद में अब दागा लगाने बारी आते तो इसके अंदर हम दागा लगा रहेते हैं धागा कोसिश कीजिए कि सब जनकी है अंदर से आप निकाल देजी रहत robot में सबसैके छोड़ करて एक तो कर देजिए रहते हैं और अपने वायरों की आपकी वायरी लीडियों की जो होनी में की छाहिए दोस्तों पेपर स्लाट पेपर यू पेपर दबाते समय आपको कुछ बातों का ध्यान जरूर रखना चाहिए हमेशा क्योंकि दोस्तों ज्यादा तेज दबा देंगे तो आपके पेपर हम फट जाएंगे उपर से और नीचे से आपकी मोटर के अंदर करंड़ा सकता है और दोस्तों एक नंबर की हमारी वाइंडिंग हो गई है complete तौनों तरफ से कोई भी पेपर वाइंग उठाव नहीं है सब को हमने दवा दिया तो इस तरह से दोस्तों हमने अपने मोटर की वाइंडिंग कर लिए complete अब मैंने अपने तरफ से आप लोगों को सब कुछ लगबग करें हमारी वीडियो मुझे कमेंड करके जरूर बताएगा और इस तरह की वीडियो इस तरह की जानकार करें हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा तो चलिए मिलते हैं किसे नहीं जानकार साथ तब तक लिए नमस्कार जैस्यारा